Good morning students. Today I am going to take your class 7. Your subject SST. SST part uh, I explain geography. Geography chapter number 9. Okay. So बेटा आज हम चैप्टर नंबर नाइन को देखेंगे। Let's start chapter number nine life in the deserts. Life in the deserts यानी आज हम डिजर्ट्स के बारे में पढ़ेंगे। डिजर्ट्स की हिंदी क्या होती है? रेगिस्तान। रेगिस्तान आपने आगे हम इसको देखेंगे कि रेगिस्तान क्या होता है। तो आज हम रेगिस्तान के जीवन के बारे में पढ़ेंगे आपके इस चैप्टर में। तो डिजर्ट, देखिए डिजर्ट क्या होता है। Desert means it is an arid region characterized by extremely high और low temperatures and has scarce vegetation. मतलब इसका क्या है कि यह एक बहुत ही इसकी, इसका चरित्र कैसा होता है, यह कैसा होता है, यह एक ऐसा प्रदेश, ऐसा क्षेत्र होता है जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा टेम्परेचर हाई होता है या तो बहुत ही लो टेम्परेचर होता है, मतलब तापमान, और वनस्पति यहाँ बहुत ही कम मात्रा में होती हैं। ठीक है, अब बालू वाला इलाका होता है बेटा, तो यही डिजर्ट्स है। पानी की यहाँ पे बहुत कम scanty, very scanty. Okay, so let's start life in the deserts, chapter number nine. In chapter five you have seen the water means life to plants. हमने देखा चैप्टर फाइव में कि पानी का मतलब क्या होता है, जीवन ही है, plants, animals and peoples. Okay, तो ये सब चीज़ें हमने देखा बेटा। People, it is difficult for anyone to live in places where there is no water to drink, where there is no grass for their cattle to feed on and where there is no water to help the crops to grow. मतलब कुल मिला के कहने का कि यह बहुत कठिन है किसी के लिए भी एक जीवन में रहना कि जहाँ पे देयर इज़ नो वाटर, पानी ना हो पीने के लिए, जहाँ पे घास ना हो पशुओं के लिए, और जहाँ पे पानी ना हो ग्रो करने के लिए, किसके लिए, क्रॉप्स के ग्रो करने के लिए। तो ये सब यानी अभी तक क्या देखा कि डिजर्ट्स में पानी की बहुत कमी है। ठीक है बेटा, we will now learn about the places in the world where people have learned to cope with extreme harsh temperature. यहाँ पे बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होता है। In some places as hot as fire, कुछ स्थानों पे इतना टेम्परेचर होता है, मतलब एकदम गर्मी जैसा आभास होता है, आग जैसा, एंड सम एज कोल्ड, और कुछ स्थानों पे बर्फ़ जैसा ठंडा स्थान होता है। ठीक है, तो डिजर्ट्स में हम दो प्रकार का डिजर्ट्स पाते हैं, एक तो जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा हॉट टेम्परेचर हो, एक जो बहुत ही ज़्यादा कोल्ड टेम्परेचर हो।
These are the deserts areas of the world. ये एरिया हमारे डिजर्ट्स हमारे इस कुछ वर्ल्ड के कुछ एरिया में है। These are characterized by low rainfall. इसकी अब इसका देखिए रेनफॉल क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा कम, यानी बरसात बहुत कम होती है इन डिजर्ट्स में। स्कैंटी वेजिटेशन, वेजिटेशन की बहुत कम संख्या है। एंड एक्सट्रीम टेम्परेचर, और टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा होता है। Depending on the temperatures there can be hot deserts और कोल्ड डिजर्ट्स। यही पूरी स्थिति डिपेंड करती है किसी भी डिजर्ट्स में, यानी ये जो टेम्परेचर है हॉट एंड कोल्ड he desert किसी भी डिजर्ट्स को डिवाइड करती है पार्ट में कि वह कोल्ड डिजर्ट है या हॉट डिजर्ट है। तो अगर गर्मी रहेगी तो हॉट, कोल्ड रहेगा, ठंडा रहेगा तो कोल्ड डिजर्ट। तो इस प्रकार से डिजर्ट्स कितने प्रकार के होते हैं बेटा? Two desert, two types, two types of deserts, hot deserts and cold deserts. तो the people inhabit these lands wherever little water is available to practice agriculture. और यहाँ पे जहाँ भी थोड़ा बहुत कहीं मात्रा में पानी मिलता है वहाँ पे लोग क्या करते हैं, यहाँ के रहने वाले लोग कृषि करते हैं, खेती, एग्रीकल्चर करते हैं। ठीक है बेटा, तो आइए देखते हैं। फिर अब आते हैं तो the hot desert and cold desert में अब हम हॉट डिजर्ट पढ़ेंगे सहारा। सहारा, सहारा कहाँ है? यह अफ्रीका कॉन्टिनेंट में, ओके, अफ्रीका महाद्वीप में बेटा, एक यही अफ्रीका कॉन्टिनेंट में। तो अफ्रीका कॉन्टिनेंट में क्या देखते हैं कि look at the map of the world and the continent of Africa. हमने आपको अफ्रीका बताया भी है मैप में। तो देखते हैं Sahara deserts covering a large part of North Africa, मतलब यह अफ्रीका के, अफ्रीका कॉन्टिनेंट के किस पार्ट में है? नॉर्थ अफ्रीका पार्ट में, यानी नॉर्थ में, उत्तर में है। अब it is the world largest desert. देखिए ये विश्व का सबसे बड़ा, सबसे बड़ा एरिया वाला डिजर्ट है, यानी सबसे largest desert in the world Sahara desert. It has an area, इसकी एरिया कितनी यानी कितनी लंबाई चौड़ाई है? 8.4 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर। देख लीजिए 8.54 million square kilometre, 8.54 million square kilometre. और do you recall the India है, और जबकि हमारे इंडिया की टोटल एरिया कितनी है? 3.2 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर, यानी बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ kilometre, thirty two lakhs eighty seven thousand two hundred sixty three. सोच लीजिए, यानी भारत से ये कितने लगभग लगभग तीन गुना है बेटा, ढाई गुना से ऊपर, इतना बड़ा ये सहारा डिजर्ट है। The Sahara desert touch eleven country. Sahara desert कितने कंट्रियां टच करती हैं सहारा डिजर्ट से? ग्यारह, यानी ग्यारह देश, अफ्रीका के ग्यारह देश, अफ्रीका कॉन्टिनेंट के इलेवन कंट्री टच करती हैं किसको? सहारा को। अदीज एरिया, और ये कौन कौन से कंट्रियां हैं? अल्जीरिया, चाड, इजिप्ट, इजिप्ट को जिस आज के समय में मिस्र कहते हैं, लीबिया, माली, फिर Mauritania, Morocco, Niger, Sudan, Tunisia and Western Sahara. इतने कंट्री इसको टच करते हैं। अब देखिए, when you think of a desert the pictures, आप देखते हैं कि immediately comes to your mind is this sand, sand mind is that of sand. तो हमारे दिमाग पर तुरंत क्या आ जाता है? अगर हम डिजर्ट की बात करते हैं तो क्या आ जाता है? बालू, सैंड यानी बालू आ जाएगा। But beside the vast stretch of sand that Sahara desert is covered with, there are also gravels, plains and elevated plateaus with bare rocky surface. यहाँ पे केवल बालू ही नहीं है, beside the vast stretch of sand, यहाँ पे केवल बालू ही नहीं है बल्कि सहारा में और क्या भी है। There are also gravel plains, यहाँ पे प्लेन्स भी हैं, बहुत बड़े मैदान, एंड एलिवेटेड प्लेट, और कुछ प्लेटू भी हैं। और कैसे हैं? जो कि जिनका सरफेस चट्टान की तरह, रॉकी की तरह उठा हुआ है कहीं कहीं। These Rocky surface या चट्टानी जो सरफेस है, मे बी मोर देन, कितना ऊपर तक उठा हुआ है? 2500 मीटर, कुछ स्थानों पे 2500 मीटर के रूप में ऊपर उठा हुआ है, ठीक है, पठार के रूप में बेटा। तो ये हुआ। हाँ बेटा देखते हैं। तो ये देखिए, ये हमारा ये सहारा डिजर्ट है, ये पूरा इलाका जो है सहारा डिजर्ट से भरा पड़ा है। ये देखिए इजिप्ट है, Libya, Algeria, Mauritania, Mali, Niger, Chad, Sudan, बहुत सारे, ठीक है। तो इलेवन वे वेस्टर्न है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यहीं से पास करती है, जो हमारे इंडिया से भी पास करती है, ठीक है। तो ये इन सब चीज़ों को हमने देखा यहाँ पे। अच्छा देखिए कुछ इसमें है कि you welcome surprise, हम बहुत सरप्राइज होते हैं आज के समय में कि अगर हम देखते हैं कि यहाँ पे कुछ समय पहले क्या था, प्लेन मैदान था, यानी हरा भरा ये इलाका था, और इसमें क्रोको पानी भी, रिवर भी थी, नदियाँ थीं, crocodile, elephant, lion, giraffe, ostrich, sheep, cattle, goats, ये सब एनिमल भी इस इलाके में थे। लेकिन क्लाइमेट की वजह से क्लाइमेट चेंज हुआ और ये कुछ समय के बाद क्या बन गया बेटा, डिजर्ट्स बन गया। तो ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट में, ठीक है। आते हैं क्लाइमेट, अब हम देख लेते हैं क्लाइमेट यहाँ का कैसा है। तो जाहिर सी बात है डिजर्ट्स है, यानी क्लाइमेट बहुत ही ज़्यादा हॉट होगा और वेरी रेनफॉल वेरी स्कैंटी, ठीक है। यही में एक इलाका है बेटा Al Azizia in the Sahara deserts में, जो साउथ के ट्रिपोली, लीबिया के ट्रिपोली में है। यहाँ का विश्व का सबसे हाईएस्ट टेम्परेचर यानी हॉट कितना रिकॉर्ड किया गया है 1992 में, 1922 में 57 डिग्री सेवन सेल्सियस, ठीक है, सत्तावन दशमलव सात डिग्री सेल्सियस यहाँ का टेम्परेचर 1922 में ट्रिपोली में, यानी अल्जीजिया ट्रिपोली में सबसे अधिक किया गया है, ठीक है। तो अब क्लाइमेट देखते हैं। The climate of the Sahara desert is scorching hot and parched dry. यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा हॉट और शुष्क क्लाइमेट है बेटा यहाँ का, हॉट एंड शुष्क। शॉर्ट रेनी सीजन, यहाँ पर बरसात बहुत कम होती है। Sky is cloudless and clear, आसमान बहुत बादल रहित और साफ होता है, यानी बिना बिना बादल होता है। मॉइस्चर यहाँ पे क्या होता है, मॉइस्चर एवोपरेट्स, यानी जो वाष्पीकृत वाला है वो बहुत ही तेज़ी से होता है। Then accumulates. Days are unbelievably hot, दिन यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा अविश्वसनीय तरीके से गर्म होता है। The temperature during the day may soar as high as fifty, दिन में यहाँ का टेम्परेचर फिफ्टी डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाता है। हीटिंग ऑफ द सन, बालू बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, चट्टान भी, और which in turn radiates heat making everything around, जो कि सारी चीज़ों को अपने आसपास की सारी चीज़ों को हॉट कर देता है। यानी फिफ्टी डिग्री सेल्सियस दिन में तापमान बहुत ही ज़्यादा गर्मी, जबकि रात the might the night may be freezing, जबकि रात बहुत ही ठंड हो जाती है रात यहाँ की रातें, और यहाँ का तापमान लगभग कितना तक चला जाता है रात में, जीरो डिग्री तक, यानी जीरो डिग्री हिमांक बिंदु तक चला जाता है बेटा, जीरो डिग्री तक, क्योंकि जीरो के बाद कहते हैं ना कि पानी बर्फ बनने लगता है, ठीक है, तो जीरो डिग्री सेल्सियस, तो रात में जीरो डिग्री सेल्सियस तक तापमान चला जाता है और दिन में फिफ्टी डिग्री सेल्सियस। सोच लीजिए कितनी आ, अंतर है दोनों में, ठीक है। अब फ्लोरा एंड फौना में देखते हैं यहाँ के जीव जंतुओं के और फलों फूलों के बारे में, प्राणी जीव जंतु और वनस्पति के बारे में देखते हैं बेटा। तो फ्लोरा मिस क्या होता है, फ्लोरा मिस होता है वनस्पति एंड फौना मिस होता है जीव जंतु प्राणी, ठीक है। तो vegetation in the Sahara desert include, vegetation यहाँ पर कौन कौन से हैं, कैक्टस, डेट पाम यानी खजूर और एकेसिया, ये यहाँ पे प्रमुख फ्लोरा है। And some places there are oasis, कुछ ऐसे स्थान डिजर्ट्स में मिलते हैं जहाँ पर जो ओएसिस कहलाते हैं। ओएसिस किसको कहते हैं, ग्रीन आइलैंड विथ डेट, मतलब कि ऐसे ऐसे बीच बीच में कुछ कुछ ऐसे ऐसे जगह जहाँ पे हवा के जरिए बालू कुछ उड़ जाते हैं तो वहाँ पे गड्ढा टाइप का बन जाता है और वहीं पे पानी मिल जाता है नीचे का, तो वहीं पे इलाके पे कुछ लोग रहने लगते हैं और पेड़ पौधे वहाँ पे लोग करके कुछ समय की खेती करने लगते हैं, उसी को कहते हैं ओएसिस, ठीक है। यानी बीच का, बीच में ऐसा जगह जो हरा भरा हो। तो आइलैंड यहाँ पे कौन कौन सा होता है, डेट पाम से चारों तरफ घिरा हुआ है, कैमल्स होते हैं, हाइना हाइना लकड़बग्घे, जैकाल, फॉक्सेस, स्कॉर्पियंस, ये सब कुछ वैरायटी के यहाँ पे जीव जंतु भी मिलते हैं, ठीक है बेटा, ठीक है। तो आइए देखते हैं, स्नेक्स भी यहाँ पे मिलते हैं, लिजार्ड्स भी मिलते हैं, ये सब कुछ स्पेशल यहाँ पे स्पीसीज पाए जाते हैं, ओके। तो अब आते हैं नीचे, scientist have actually found skeleton, कुछ यहाँ पर वैज्ञानिक ऑलरेडी क्या पाया है, फिश पाए हैं, मछली के स्केलेटन हड्डी। तो यानी इससे क्या समझ आता है कि इस एरिया में पहले बहुत ही ज़्यादा मात्रा में पानी रहा होगा, ठीक है। ये देखिए ओएसिस, यही वाला क्षेत्र है, हरे भरे, बीच में कहीं कहीं हरे भरे, तो यहीं पे खजूर काफ़ी मात्रा में यहाँ पे लोग कृषि भी करने लगते हैं।
अब यहाँ के लोगों के बारे में देखिए बेटा, लोग यहाँ कैसे हैं। The Sahara desert despite its harsh climates has been inhabited by various groups of people. यहाँ पर कुछ लोगों को ग्रुप लोग रहते हैं, who purse different activities, जो अलग अलग कार्यों में लिप्त हैं, अलग अलग कार्य करने में हैं। अमोंग देम are the, इन्हीं में से कुछ है बेडोइंस एंड टुआरेक्स, ठीक है। इन्हीं में से दो प्रकार की जातियाँ यहाँ पे पाई जाती हैं, दो प्रकार के लोग, Bedouins and Tuaregs. These groups are nomadic, ये ग्रुप नोमैडिक होते हैं यानी घुमंतु टाइप के। रियरिंग लाइव स्टॉक्स है, इनका पशुपालन चराई का इनका प्रमुख कार्य होता है। इनके पास गोट होते हैं, सीप होती हैं, कैमल होते हैं, हॉर्सेस होते हैं, यानी ये सब जीव जंतु होते हैं। एनिमल्स, इनको एनिमल से इनको क्या क्या मिलता है, मिल्क मिलता है and hides from which they make leather, leather भी ये लेते हैं, यानी जीव जंतुओं की जो खाल होती चमड़े, उनसे लेदर, लेदर से बेल्ट बनता है, slipper, water bottles. Hair is used for mats, चटाई भी यहाँ पे यूज करने के लिए करते हैं, कारपेट भी, क्लोथ्स, कपड़े और ब्लैंकेट्स, कंबल, तो ये सब यूज करने के लिए पशुपालन से भी ये सब भी प्राप्त करते हैं, ठीक है, पशुओं से। They wear heavy robes, ये बहुत भारी कपड़े पहनते हैं, किसके प्रोटेक्शन के लिए, डस्ट स्टॉर्म यानी धूल भरी तूफान आंधियों के और हॉट विंड्स और गर्म हवा से बचने के लिए ये कौन, ये बहुत भारी रोप्स पहनते हैं यानी कपड़े, ठीक है। The oasis in the Sahara and the Nile valley, oasis Sahara में जो ओएसिस है यहीं पे नील वैली इजिप्ट में है, यानी इजिप्ट में नील, नील की घाटी है, नील नदी सबसे लंबी नदी है विश्व की, तो नील रिवर तो यानी उसी की एक घाटी है, नील नदी की घाटी मिस्र में है। यह क्या सपोर्ट करती है, सेटल पॉपुलेशन के लिए, यानी जहाँ पे पानी मिलेगा वहीं पे ना पॉपुलेशन लोग करेंगे बेटा, जनसंख्या ज़्यादा होगी। सिंस वाटर is available, यहाँ पे पानी अवेलेबल है। The people grow date palms, यहाँ पे पीपल क्या करते हैं, यानी कि जो मिस्र के इला अगल बगल वाला इलाका है वहाँ पे सहारा डिजर्ट में नील की जो घाटी है वहाँ पे पॉपुलेशन है, पानी की अवेलेबल उपलब्धता के कारण यहाँ पे खजूर की खेती होती है, कुछ क्रॉप्स भी खेती होती है, rice, wheat, barley and beans, यानी सेम बीन्स मतलब सेम, ये सब यहाँ पर खेती बाड़ी होती है। इजिप्शियन लोग कॉटन के लिए फेमस है, इजिप्ट, इजिप्ट का यानी मिस्र की कपास पूरे विश्व के लिए प्रसिद्ध है, विश्व में पूरे प्रसिद्ध है। डिस्कवरी ऑफ ऑयल, यहाँ पे तेल की खोज जब हुई तो प्रोडक्ट इन ग्रेट डिमांड, बहुत ज़्यादा पूरे विश्व में डिमांड होने लगी, यानी तेल से, तेल की खोज होने से। कुछ Algeria, Libya and Egypt is constantly transforming the Sahara desert, ये तीनों क्षेत्र जो है तेल के लिए फेमस हैं। तो सहारा डिजर्ट में यहाँ जाहिर सी बात है डेवलप होगा बेटा, ट्रांसफार्मिंग होगा। अदर मिनरल्स और भी खाने और भी खनिज तत्व मिले हैं यहाँ पे इस एरिया में, उनमें से कौन कौन से iron, phosphorus, manganese and uranium मिले हैं, ठीक है। The cultural, यानी हमने बहुत सारी चीज़ें देखा, अब हमने cultural landscape Sahara is undergoing change बहुत सारा, यानी वहाँ के सांस्कृतिक क्षेत्र के मामले में सहारा में बहुत ही ज़्यादा चेंज हुआ।
Gleaming glass cased office building, यहाँ पे ग्लास वाली बिल्डिंग बनने लगी, यानी बिल्डिंगों में ग्लास बड़े बड़े टावर वाले। मॉस्क्यू मस्जिद, यानी मस्जिदों में वहाँ की जो मस्जिद वाली बिल्डिंग थी उसमें बड़े बड़े ग्लास लगने लगे। Super highways criss cross the ancient camel path, जो ऊँट के रास्ते थे प्राचीन समय में, जो ऊँट के रास्ते थे वहाँ पर सुपर हाईवे रोड बन गया। ट्रक्स ने रिप्लेस कर दिया ऊँट को, किसके लिए? साल्ट ट्रेड, यानी नमक के व्यापार के लिए जो ऊँट को यूज में लाया जाता था ढोने के लिए, वहाँ पे अब ट्रकें आ गई क्योंकि रोड बन गया। Tuaregs are seen acting as guides, जो जो टोरेक्स थे मतलब टुआरेक्स, उनका क्या काम हुआ? उनका मुख्य रूप से काम था फॉरेनर टूरिस्टों को गाइड का काम करना, यानी उनको इधर उधर ले जाकर घुमाना। मोर एंड मोर, ज़्यादा से ज़्यादा जो नोमैडिक थे और हर्ट्समैन थे यानी चरवाहे, are taking to city life finding, वो क्या किए, शहर में जाने लगे। किसके लिए? जॉब्स के लिए। कहाँ पे? ऑयल एंड गैस ऑपरेशन में जॉब्स के लिए जाने लगे, यानी ऑयल और गैस की कंपनी में काम करने के लिए। ठीक है बेटा, तो ये मिला depression are form when the winds blow away, ये देखते हैं ये। तो यहाँ पे, यहाँ पे एक आपका इलाका सबसे बड़ा है बेटा, इसको देखते हैं। मोरक्को, मोरक्को में सबसे बड़ा जो ओएसिस, ओएसिस इलाका है, यानी मोएसो सहारा डिजर्ट के मोरक्को कंट्री में सबसे बड़ा ओएसिस है। उसकी पूरी टोटल लंबाई कितनी है? थर्टीन थाउजेंड स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है, तेरह हज़ार किलोमीटर के एरिया का ओएसिस है, ठीक है, यानी ऐसा क्षेत्र जो हरा भरा हो। तो ये देख, तो आपका ये पार्ट, ये पार्ट बेटा कंप्लीट होता है। अब हम सेकंड पार्ट में कोल्ड डिजर्ट लेके आएंगे। Okay, thank you.